नमस्कार दोस्तों, Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं अरुण सिंह और मैं आज यहां एक विवादास्पद मुद्दे पर बात करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। आप मेरे पीछे दो विज्ञापन देख रहे होंगे, एक है राज्य सेवा परीक्षा 2022 का और एक है छत्तीसगढ़ राज्यपथ में प्रकाशित S.I परीक्षा के संबंध में पुलिस विभाग द्वारा जो डॉक्यूमेंट बनाया गया था वो। अब इन दोनों डॉक्यूमेंट को आधार बनाकर ये कहा जा रहा है कि जो S.I की प्रारंभिक परीक्षा हुई है उसमें आरक्षण जैसी व्यवस्था नहीं है और इसके लिए किसी प्रकार के रिजल्ट देने के लिए, यानी S.I प्री का रिजल्ट देने के लिए किसी प्रकार के रोस्टर सिस्टम की जरूरत नहीं है। जो वर्तमान में हमारे राज्य में विवाद का विषय बना हुआ है, वैसे रोस्टर की जरूरत है ही नहीं यहाँ पर, और प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट दिया जा सकता है। अब ऐसा क्या है इन दोनों डॉक्यूमेंट्स में जिनके आधार पर ये बात कही जा रही है, इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, ये विज्ञापन है हमारा, ये विज्ञापन है हमारा CGPSC का और ये है S.I का। अब इन दोनों में प्रारंभिक परीक्षा में किस प्रकार से मेंस के लिए स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ होना है, इसके बारे में बताया गया है। तो मैं पढ़ रहा हूं CGPSC का पहले और उसके बाद में पढ़ूंगा S.I परीक्षा के लिए जो लिखा है उसमें। तो प्रारंभिक परीक्षा जो CGPSC के उसमें ये क्या लिखता है, प्रारंभिक परीक्षा में आयोग द्वारा अपने विवेकानुसार निर्धारित किए गए न्यूनतम अंक प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों के नाम उनके द्वारा प्राप्त अंकों के क्रमिक रूप से रखे जाएंगे। इन उम्मीदवारों में से अधिक से अधिक अधिक से अधिक विभिन्न प्रवर्गों के अधीन कुल पदों के पंद्रह गुना, विभिन्न प्रवर्गों के कुल पंद्रह गुना, पंद्रह गुना अभ्यर्थी CGPSC में चुने जाते हैं मुख्य परीक्षा के लिए, लेकिन वो कहाँ से चुने जाते हैं? विभिन्न प्रवर्गों के आधार पर। विभिन्न प्रवर्ग मतलब आपका एसटी से, एससी से, ओबीसी से और उसके बाद जनरल से। इस तरीके से क्या किया जाते हैं, विभिन्न पदों में चुने जाते हैं लोग। अब यहां पर तो ये क्लियर करता है कि विभिन्न प्रवर्गों से लोगों का चयन किया जाएगा। अब S.I का जो राजपत्र में प्रकाशित डॉक्यूमेंट है उसमें क्या लिखा हुआ ये देखिए। उसमें लिखते हैं कि इस प्रारंभिक लिखित परीक्षा के आधार पर एक गुणागण सूची यानी मेरिट सूची तैयार की जाएगी, जिसमें से विज्ञापित रिक्त पदों के केवल 20 गुना अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में शामिल होने हेतु प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। क्या लिख रहा है? मुख्य लिखित परीक्षा में शामिल होने हेतु कितने लोगों को? 20 गुना को, लेकिन किनको? विज्ञापित रिक्त पदों के केवल 20 गुना, विज्ञापित रिक्त पदों के 20 गुना, यानी कि यहां पर जो ये वर्ग की बात कर रहा है, यहां पर किसकी बात कर रहा है? ये ये बात कर रहा है प्रवर्गों की। यहां पर क्या इस टाइप की बात की गई है? यहां पे किसी प्रकार प्रवर्ग की बात नहीं की गई है, किसी प्रकार वर्गवार आरक्षण की बात नहीं की गई है। यहां ये सीधे कह रहा है कि जिसमें से विज्ञापित रिक्त पदों के केवल 20 गुना अभ्यर्थियों को, यानी विज्ञापित जितने पद हैं उसके 20 गुना अभ्यर्थियों को ये बात कर रहा है। और इसको आधार बना के कई फ़ोन कॉल हमारे पास आ रहे थे कि सर यहाँ पर ये कह रहा है, क्या यहाँ पर आरक्षण नहीं है? तो इसके संबंध में हमने व्यापम से भी बात की और व्यापम का कहना था कि ये रिजल्ट जो है पुलिस डिपार्टमेंट देने वाला है, तो इसके कारण हम इसके बारे में नहीं बता सकते हैं। और हमने विभाग से भी कांटेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर जो उचित अधिकारी हैं उनसे हमारा संपर्क नहीं हो पाया है। तो देखिए, विवाद क्या है मैंने आपको समझा दिया है। जो पीएससी होती है उसमें तो एसटी एससी ओबीसी वर्ग वाइज पंद्रह गुना चयन होता है और यहाँ पर इसके भर्ती विज्ञापन में लिखा भी रहता है। लेकिन आप देखेंगे एसआई प्री का जो रिजल्ट देने की बात की जा रही है, मुख्य परीक्षा में जो शामिल होने वाले विद्यार्थी हैं उनकी बात की जा रही है, तो ये कहीं पे ये नहीं कर रहा है कि वर्ग वाइज आरक्षण होगा। और वर्ग वाइज अगर आरक्षण नहीं है प्रारंभिक परीक्षा में, अर्थात यहाँ पे आरक्षण नहीं है, यानी कि सीधा सीधा जो भी विज्ञापित पद है उसके 20 गुना लोगों को चुना जाना है। यानी कि अगर 975 पद हैं तो इसका 20 गुना अर्थात 19,500 विद्यार्थी तो सीधे सीधे चले जाएंगे जो भी इस रैंक में आएंगे। और लास्ट बात कह रहा है कि 20 गुना से अगर अधिक भी हो जाते हैं, मान लेते हैं कि 40 जो है वो कट ऑफ है, यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ में जो छात्र आ रहा है उसका नंबर अगर 40 आ रहा है और उसके बाद 200 और लोगों का 40 नंबर और आ रहा है, तो इन 200 लोगों को भी शामिल कर लिया जाएगा, अर्थात ये हो जाएगा 19,700 लोगों को भी सेलेक्ट कर सकता हूं, ये बात कर रहा है। अर्थात 19,700 तक जिनकी भी रैंक है, चाहे वो किसी भी प्रवर्ग से हैं, किसी भी वर्ग से हैं, उन सभी का सिलेक्शन क्या हो जाने वाला है, मुख्य परीक्षा के लिए होने वाला है। ये दो डॉक्यूमेंट के आधार पे कहा जा रहा है और डिपार्टमेंट में इसको पता करने की आवश्यकता है, क्योंकि व्यापम का कहना है कि क्योंकि रिजल्ट डिपार्टमेंट देने वाला है, उसके कारण हम यहाँ पर क्या है नहीं बता पा रहे हैं। तो बस यही एक विवाद का विषय था, मुझे लगा कि आप सबको इससे अवगत करा देना चाहिए। साथ ही कुछ बातें जो हमारे कोचिंग के लिए हैं वो इस प्रकार से हैं कि हमारा ऑनलाइन कोर्स आप सभी को पता है, मुख्य परीक्षा के लिए हम तैयारी करा रहे हैं एसआई के लिए, तो इसका कोर्स वेबसाइट के माध्यम से आप परचेस कर रहे हैं और ये कोर्स आपको 400 घंटे का है और इसमें कंप्लीट कोर्स को आपको पढ़ाया गया है। और साथ ही मैं एक और इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा कि Raipur और बिलासपुर, बिलासपुर में हमारा ऑफलाइन सेंटर एक मार्च से स्टार्ट हो रहा है और Raipur में हमारा ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। तो क्या आप चाहते हैं कि एसआई मुख्य परीक्षा के लिए भी हमारे द्वारा Raipur में ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट की जाएं? अगर आप ऐसा चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल कमेंट कीजिए और जिस मुद्दे पर मैंने आपसे बात की इसके बारे में भी आप क्या विचार रखते हैं इसको भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। जय हिंद।